Hello students, welcome to life at AMU. इस वीडियो में हम amu के 11th क्लास के जो Science stream है उसकी एक एक चीज़ आपको बताने वाला हूँ। मतलब आपको कुछ भी इंफॉर्मेशन चाहिए, ऑलमोस्ट सभी इंफॉर्मेशन मैं आपको बता दूंगा। अगर आप Science के एंट्रेंस देने वाले हैं, क्या Syllabus है, कब exam होगा, क्या होगा, कितनी Seats हैं, कितने Schools हैं, सब चीज़ बताऊंगा। तो करना क्या है, इस दो बार टैप नहीं करना है, 10 सेकंड आगे नहीं करना, आपको देखनी है पूरी वीडियो, ठीक है। क्योंकि कुछ भी इन्फॉर्मेशन ऐसी हो सकती है जो आपको बेनिफिशियल हो, या आपने फॉर्म भर दिया हो, या आप प्रिपेयर कर रहे हो, फिर आपको लगे कि यार गलत कर दिया, सही किया, जो किया, वो आपको बाद में समझ आएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे स्कूल कौन से हैं, कितनी Seats हैं। मतलब हमें ये तो पता हो कौन कौन से स्कूल है, कौन सा अच्छा है, कहाँ एडमिशन लेना है। ऐसा करते हैं बच्चे, कोई जो स्कूल अच्छे तो ऐसे हैं ही, लेकिन जिसमें हॉस्टल नहीं है, कुछ नहीं है, उसमें अप्लाई कर देते हैं और फिर बाद में परेशान होते हैं, अब चेंज कैसे होगा। तो इसमें सबसे पहला स्कूल जो है सीनियर सेकेंडरी बॉयज़ है, इसमें आपकी 650 Seats हैं, मतलब 650 Seats हैं, मेल्स के लिए है ये, फीमेल का भी बताऊंगा। और एस टी एस है, इसमें 55 हैं। तो 650 कैसे हैं ये इतनी ज़्यादा, और गर्ल्स की जो सीनियर सेकेंडरी है उसके 360 हैं, तो इतनी Seats हैं। फिर बच्चे क्यों परेशान होते हैं, 11th का क्यों कहते हैं इतना हार्ड है, इतना डिफिकल्ट है, हमारा exam क्लियर नहीं हो पाएगा। इतनी Seats हैं आपके पास, तो आपको करने के इसमें देखिए पीसीएम वाली है, पीसीबी है, पीसीएमबी है, पीसीबीएम, ऐसे करके बहुत सारी Seats हो जाती हैं, ठीक है। इसके बाद आता है एसटीएस जो कि बॉयज़ का है, उसमें 55 Seats हैं। amu सिटी है, उसमें 50 Seats हैं। ये एसटीएस और सिटी में आपको हॉस्टल नहीं मिलता, ठीक है। हॉस्टल सिर्फ आपको सीनियर सेकेंडरी में मिलेगा और गर्ल्स को मिल जाता है दोनों में, सीनियर सेकेंडरी भी। और दूसरा है गर्ल्स स्कूल, उसमें 120 Seats हैं, मतलब 480 Seats हैं गर्ल्स की भी, मतलब टोटल। फिर आता है Seats के बारे में, हम Schools के बारे में बात कर चुके हैं। क्वालिफाइंग exam आपका देखिए, आपका 45% आपके मार्क्स होने चाहिए, मतलब जो 10th आप करके आ रहे हैं, और उसमें इंग्लिश, Science जो कि लाइफ Science उसी में इंक्लूड होगा, मैथ्स को आप इनका एवरेज निकालेंगे, ठीक है। इन तीन सब्जेक्ट का आप एवरेज निकाल के 45% आपके आ रहे होने चाहिए। फिर आपका और इंग्लिश, मैथ्स, Science में इंडिविजुअली आप पास भी हो, ठीक है, ऐसा नहीं है किसी में बैक लगी हुई है या फिर कैसे भी है। और इसके बाद आता है अब एज लिमिट। एज लिमिट में बहुत कंफ्यूज होते हैं क्योंकि बच्चे ऐसे करते हैं, कोई 12th कर रहा होता है, किसी का ईयर ड्रॉप हो जाता है तो वो आपका दोबारा से एंट्रेंस में बैठता है। और ऐसा होता है हमें ये अपनी एज का ध्यान भी नहीं देते, एज लिमिट क्या है, फॉर्म भी दे-, भर देते हैं, एंट्रेंस भी क्लियर कर देते हैं, एडमिशन के टाइम पे पता लगता है हम तो ज़्यादा उम्र के हैं या कम उम्र के हैं। कम उम्र के तो ऐसे हो ही नहीं सकते, वो इस हिसाब से रखा जाता है। तो आपकी 19 ईयर होनी चाहिए 1 जुलाई, ये जो 1 जुलाई है ना आने वाला है, इससे पहले पहले आपकी 19 होनी चाहिए। अगर इसके बाद आपकी 19 क्रॉस हो जाती है तो आप क्वालिफाइंग नहीं है, ठीक है। कम का कोई क्राइटेरिया नहीं, बस 19 साल आप हो, मतलब ज़्यादा ही ज़्यादा होने चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस आपका एडमिशन से होगा, एंट्रेंस होगा। एंट्रेंस के बाद कोई इंटरव्यू नहीं है, कुछ नहीं है, सीधा एंट्रेंस क्लियर करना है, आपको एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन डॉक्यूमेंट क्लियर होने चाहिए, डॉक्यूमेंट्स के ऊपर वीडियो है उसमें बताया है, तो इसलिए डॉक्यूमेंट पे बहुत स्ट्रिक्टनेस हो रही है, ध्यान रखिएगा, ऑनलाइन हो गया। इसके बाद सबसे मेन चीज़ Syllabus क्या होता है, हमें यही नहीं पता क्या आने वाला है, पढ़ रहे हैं बस पढ़े जा रहे हैं। तो Syllabus तो भी एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है, आपको पता होना चाहिए कि क्या आने वाला है, ठीक है। Syllabus में क्या है, Science है सबसे मेन चीज़ है, 50 मार्क्स की आते हैं, सबसे बड़ा पोर्शन है। इस Science में आपके physics chemistry and life science आएगी, और आपका मैथमेटिक्स है उसमें 30% आपका आएगा, वो 30 मार्क्स का आएगा, सॉरी, ठीक है। तो 80 मार्क्स ही हो गए, मतलब मैथ्स और Science ही कर लें, आपका सिलेक्शन होने के बहुत ज़्यादा चांस है, मतलब लेकिन पूरे पूरे होने चाहिए। कट ऑफ के बारे में, कट ऑफ का भी थोड़ा आइडिया दे देता हूँ। 70 प्लस आप टारगेट रखें, मतलब 75 से ऊपर ही रखें, ठीक है। इससे कम भी चली जाती है, 60 भी जाते हुए देखा है मैंने, 80 के आर, 75 के अराउंड ही देखता हूँ वैसे एवरेज, ठीक है। जनरल नॉलेज 10 मार्क्स की, जनरल नॉलेज कुछ भी पूछा जा सकता है, अब मैं नहीं बताऊँगा कहाँ से पूछेंगे। इंडो इस्लामिक जो है 10 मार्क्स का है। मैं एक क्रैक के ऊपर कैसे क्रैक करें, कैसे प्रिपेयर करें, कैसे स्ट्रेटेजी बनाएं, उसके ऊपर भी वीडियो आएगी Class 11th की Science की, ठीक है। तो उसे वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लेना। तो अभी इससे इस पोर्शन को ज़्यादा डिटेल में ले जाते। फिर टेस्ट सेंटर, सेंटर्स आपने भर ही दिए होंगे, फॉर्म अगर आपने भर दिए हैं, फॉर्म फिल करते हुए भी आपके सेंटर्स का ऑप्शन आता है। बहुत ज़्यादा सेंटर हैं, aligarh है, लखनऊ है, मेरठ है, बरेली है, श्रीनगर है, कोलकाता, पटना, बिहार में किशनगंज है, ठीक है। तो आपके इतने सारे सेंटर्स है, सेंटर्स की आपको टेंशन लेने की कोई बात नहीं, आपको मिल जाएगा, आसपास ही हो जाते हैं। अब इसके बाद जो बात आती है, जो इंजीनियरिंग, डिप्लोमा इंजीनियरिंग है, उसका भी आपका टेस्ट साथ में होता है, ठीक है। और 3 लैंग्वेज में आपका पेपर आएगा। पेपर जो है बहुत कंफ्यूज होता है, बहुत पूछा जाता है ये सवाल मुझसे कि सर हिंदी में भी आएगा क्या पेपर और इसमें भी उर्दू में भी आएगा। तो 3 लैंग्वेज में आपका आता है, इंग्लिश में, हिंदी में और आपका उर्दू में। तो 3 लैंग्वेज, ऐसा नहीं है कि आपने फॉर्म में फिल करते हुए पू-, बोल दिया था कि हिंदी में ही करेंगे हम और वहाँ पे हिंदी हिंदी में आ गया, तो आपका ऐसा रहता है पे, आ, कोई भी आप भरें, इंग्लिश ही भरें, लेकिन तीनों लैंग्वेज उस पेपर में दी होती हैं। तो अगर आपको एक क्वेश्चन इंग्लिश में समझ नहीं आया तो हिंदी में देख लीजिए, उर्दू में भी देख लीजिए, ऐसा भी होता है उर्दू मीडियम से आते हैं। तो मैंने भी यही किया था अपने एंट्रेंस टाइम पे, इंग्लिश में कुछ समझ नहीं आ रहा तो हिंदी में देख सकते हैं और वहाँ आपको जवाब भी मिल जाता है। ये बहुत बढ़िया ट्रिक होती है, ठीक है। इस पे, इस पे बात करेंगे हम उस क्रैक वाली वीडियो में।
इसके बाद आती है आपकी तीन चीज़ें आपको, मतलब ये, ये तो मैंने सब्जेक्ट बता ही दिया है, ठीक है। जनरल कैंडिडेट्स के लिए देखिए आपको maths, bio, home science, environment science, Hindi elective, Urdu elective, physical, ये आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। बाद की बताया गया है इसमें, मतलब का आपको बाद में क्या पढ़ा जाएगा, क्या पढ़ना है। और बाकी यही है, आपको प्रिपरेशन की बात रहती है फिर बाद में कि क्रैक कैसे होगा, क्योंकि इलेवेंथ का एंट्रेंस सबसे बहुत ज़्यादा बच्चे देते हैं, क्योंकि एक बच्चा उस स्टेज पर आ जाता है कि आप एंट्रेंस देने जाएंगे, ठीक है, मतलब बाहर रह सकता है, इतना बच्चा हो जाता है, सत्रह, सोलह, सत्रह साल के हो जाते हैं, तो आप उस एज में बाहर भी जा सकते हैं। और इलेवेंथ ऐसी स्टेज आ जाती है, उसके बाद बैचलर्स में क्योंकि एडमिशन लेने मुश्किल हो जाता है अच्छे कोर्स में, वैसे तो एडमिशन आपको मिल ही जाएगा, और यूनिवर्सिटी में क्योंकि ग्रेजुएशंस की, मास्टर्स की फ़ीस बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। बाकी इसमें ऐसा कोई नहीं है, मैंने Seats का भी बता दिया आपको, कैसे आपको पढ़ना है, क्या पढ़ना है, आपको कट ऑफ के बारे में बता दिया है। कट ऑफ और इन चीज़ों पे हम दूसरी वीडियो में ज़्यादा अच्छे से एनालाइज करेंगे। बाकी ये चीज़ है जो मेन चीज़ है आपकी स्कूल का ही है। स्कूल जब आप फिल करें आपकी प्रेफरेंस पूछी जाएगी, उसे ध्यान से भरें। गर्ल्स और बॉयज़ दोनों सीनियर सेकेंडरी फर्स्ट पे रखिएगा। फिर अगर बॉयज़ की बात आती है सिटी और एस टी एस की, ये बात मैं क्लियर कर देता हूँ। जो सिटी स्कूल है वो कैंपस से बहुत ज़्यादा दूर है, बाहर है, ठीक है। तो सिटी को आप इसलिए बच्चे लास्ट में प्रेफर करते हैं, फर्स्ट सेकंड पे भी कर सकते हैं, फर्स्ट पे तो अगर आपका घर उसके नियर बाय है, aligarh में रहते हैं, तब आप रख सकते हैं। बाकी गर्ल्स के जो हैं वो अब्दुल्ला हॉल में एक ही कैंपस में है, उसका कोई इशू नहीं है। तो ये चीज़ है, इस चीज़ को ध्यान में रख के भरें आप फॉर्म, और जब एडमिशन होगा इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, भूल जाते हैं तो याद रखिएगा इसे, इसीलिए मैंने दोबारा से आपको ये बात बताई है। और आगे की वीडियो आएगी, चैनल सब्सक्राइब करके रखें, उसी के लिए नहीं, उससे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस भी आने वाली हैं। डॉक्यूमेंट कैसे वेरीफाई वगैरह करेंगे, क्या क्या चाहिए, वो खैर अगली वीडियो में बताएंगे। और इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर लीजिए, कुछ भी क्वेरी हो कुछ पूछ सकते हैं, वहाँ पे फॉलो करके रखिए। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू।